बिहार के पॉपिलर पुलिस ओफिसर विकास वैभाव बाहुबली नेता अनन्तु सिंग को गिरफतार कर सुर्खियों में आये थे फेस्बुक पर एक लाग से अधिक फॉलोवर्स के साथ वो बिहार के सबसे पॉपिलर पुलिस ओफिसर बन चुकी है विकास वैभाव एनाये में रहने के अलावा पटणा में SSP भी रहे हैं फिलाल वे भागलपुर रेंज के DIG पद पर कारे रत हैं विकास वैभाव के बारे में कहा जाता है कि वे कानून को लागू कराने में जितने सक्त हैं उतने ही पबलिक फ्रेंडली भी हैं बोध गया और पटना के गांधी मैदान के सीरियल बंब लास्ट के पीछे की हर साजिश का खुलासा विकास वैभव नहीं किया था साथ ही इंडियन मुजाहिदिन के स्लिपर सेल को भी उन्होंने तहस दहस किया और नेपाल तक ऑपरेशन को अंजाम दिया था विकास वैभव फिलहाल भागलपुर में अपना योगदान दे रही हैं इनका दरबार आम जनता के लिए हमेशा खुला रहता है बिना किसी रोग टोक के लोग अपनी समस्या के समधान के लिए इनके पास आते हैं इनके कारेप्रणाली का ये असर अब भागलपुर के थानों में दिख रहा है इलाके के किसी भी थाने की पुलिस में ये हिम्मत नहीं रही कि वे F.I.R. दर्ज कराने आए पीडितों का दोड़ा दड़ा कर परिशान करें इन सब से हटकर एक बात ये भी है कि विकास वैभव को इतिहास में काफी दिल्चस्पी है एतिहासिक विरासत को सहेजने और सवारने में भी ये जुटे हुए हैं जब भी इने मौका मिला ये निकल पढ़ते हैं इतिहास के विश्मृत प्रिस्टों के बारे में उभरते सत्थियों तथा खोजों के बारे में जागरिती पैदा करने के लिए विकास वैभव का कहना है कि जब मैंने विध्यार्थी जीवन में इतिहास पढ़ना प्रारंब किया तभी से मुझे ऐसा लगता था कि कहीं न कहीं लोगों की समझ में कुछ कमी है और शायद मैं कुछ नए रहस्यों दातन करने में अपनी भूमिका निभा सकता हूं नेक्स्ट नाइट न्यूजरों से ममता की रिपोर्ट